Hello guys and welcome back to anybody can learn GK. तो भाई काफ़ी टाइम से कुछ बच्चे सजेशन दे रहे थे कि सर एक सिंपल Mock Test लिया जाए ताकि थोड़ा तैयारी का पता लगे। तो अगर आप लोग पीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके लिए एक Mock Test लगाया जिसके अंदर 20 क्वेश्चन होंगे, 20 एमसीक्यू होंगे, और ये सिर्फ आप लोगों की नॉलेज चेक करने के लिए है। और ये नॉलेज आपकी मैं नहीं चेक कर रहा भाई, आपका सेल्फ एनालिसिस है, यानी कि आप लोग ये टेस्ट दीजिएगा और फिर आप लोग देखिएगा अपना Score क्या है, ताकि आप लोग समझ पाएँ कि आप लोग स्टैंड क्या कर रहे हैं, कितनी तैयारी की आपको ज़्यादा ज़रूरत है। हालांकि एक जो क्वेश्चन पेपर सेट किया है भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, सिंपल टू मॉडरेट लेवल का मैं बोलूँगा। एक चीज़ का ध्यान आप रखिएगा इसके अंदर, अगर आप लोगों के इसके अंदर मार्क्स भाई 10 से कम आते हैं तो आपको भाई बहुत ज़्यादा तैयारी की ज़रूरत है, और इन केस अगर आपके 10 से 15 के बीच में है तो बेटर है, थोड़ा और मेहनत की ज़रूरत है। इन केस अगर आपके 15 प्लस आ रहे हैं तो आप काफ़ी अच्छा कर रहे हैं भाई, इसी स्पीड से इसी रफ्तार से आप लोग लगे रहिएगा, क्योंकि पीपीएससी का एग्ज़ाम भी मोस्ट प्रोबेबली इस साल के एंड में तो हो ही जाएगा। और साथ में पंजाब के और एग्ज़ाम में भी इसमें से क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन आप लोग इसको एक सिंपल Mock Test ट्रीट कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से पहला क्वेश्चन देखते हैं, और साथ में आप लोग अपना Score भी जो है शेयर कर सकते हैं भाई Comment Section के अंदर। अगर आप नहीं चाहते, क्योंकि सेल्फ एनालिसिस है, आप नहीं चाहते कि अपना Score नहीं बताना तो आपकी मर्जी है, बट मैं तो यही चाहूँगा कि आप लोग बताएं और कोई प्रॉब्लम है तो वो भी शेयर करें ताकि वो दूर की जा सके। तो पहला क्वेश्चन तो भाई है कि इको सेंसिटिव जोन के बारे में है, दो स्टेटमेंट हैं, कौन सी सही है, आप लोगों को आंसर देना है इसका। करना आपको वही है कि एक बार पॉज कर लीजिएगा, पॉज करने के बाद फिर आप लोग इसको आराम से पढ़ सकते हैं, और इसका Answer key भी मैं आप लोगों को दूंगा, लेकिन पहले आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन तो ये है भाई। सेकंड है सिखिज्म के ऊपर है कि जो कृपाण वियर करते हैं तो वो right to freedom of religion के कौन से आर्टिकल के तहत आता है। उसके बाद है, और अगर आप लोगों को इसकी Answer key चाहिए वो आपको मिलेगी भाई टेलीग्राम के ऊपर। इसकी Answer key मैं एज it is आपको विद एग्जाम्पल यानी कि विद एक्सप्लेनेशन मैं आपको टेलीग्राम पे डाल दूंगा, वहाँ पर जाकर आप लोगों को मिल जाएगी। आपको कोई डाउट हो तो मुझे आंसर क्वेश्चन कीजिएगा, मैं उसका आंसर दूंगा। और साथ ही में मैंने क्वेश्चन भी वही डाले हैं जो मैंने अपनी सीरीज़ चलाई हुई है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ सीरीज़ भी वो। ये देखिए, अगर आप लोग प्लेलिस्ट में जाएंगे तो एग्जाम स्पेशल में एक तो साइंस के लिए, उसके बाद पॉलिटी के लिए और मॉडर्न हिस्ट्री के लिए, तीन सीरीज़ तो मैंने ऑलमोस्ट मेरी कंप्लीट होने वाली हैं। और क्वेश्चन भी मैंने वही उठाए हैं जो पीसीएस और आईएएस के अंदर पूछे गए हैं। तो मोस्टली क्वेश्चन यहाँ से अगर आप लोगों ने ये नहीं देखी है तो ये देखकर आप लोग उस टेस्ट को दीजिएगा, आपका Score भी अच्छा रहेगा और थोड़ी नॉलेज भी आपकी इंक्रीज होएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये आपको मैच करना है कि कुछ मैंने एलिमेंट दिए हैं वो किस बॉडी पार्ट को दिक्कत पहुंचाते हैं डायरेक्टली।
उसके बाद है कि कोई भी स्टेट का सीएम, क्योंकि हमें पता है कि प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के अंदर भाई साहब कि एमएलए जो है वोट करते हैं और एमएलए के अंदर ही एक सीएम होता है भाई, चाहे मैं उसको एमएलसी बोल लूँ जो कुछ स्टेट के अंदर है। तो ऐसी क्या कंडीशन होएगी कि एक स्टेट का सीएम प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के अंदर वोट नहीं दे पाएगा। उसके बाद ये क्वेश्चन भी काफ़ी ईजी है, महात्मा गांधी के ऊपर है भाई, फिर भी मैं दिखा देता हूँ ताकि आप लोग पॉज कर लीजिएगा आराम से, ज़्यादा तेज़ी से नहीं चलता हूँ अदरवाइज़ क्वेश्चन स्किप भी हो सकता है। नेक्स्ट है कि कौन से एसिड करके हमें मांसपेशियों में जो है एक तरह से थकावट फील होती है जब हम काफ़ी ज़्यादा काम करके हटते हैं। और मैंने मोस्टली ट्राई किया है कि पंजाबी में भी साथ में लिखूं ताकि जिनको इंग्लिश में थोड़ी प्रॉब्लम आती है वो पंजाबी में ईजिली कर पाएँ इसको। और हो सकता है भाई पंजाबी में थोड़ा बहुत स्पेलिंग मिस्टेक हो जाए क्योंकि सॉफ्टवेयर जो था अच्छे से काम नहीं कर पा रहा था, लेकिन फिर भी मैंने ट्राई किया है कि जितना ज़्यादा सही हो सकता था मैंने किया है उसके अंदर। अब ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है अभी इंडियन नेशनल कांग्रेस, क्योंकि इसके ऊपर भी क्वेश्चन देखने को मिलता है। अब ये साइंस का क्वेश्चन है कि कोई सोल्यूशन जो है रेड को, रेड लिटमस को ब्लू कर देता है तो उसका पीएच क्या होगा। उसके बाद है साहित्य अकेडमी अवार्ड के जो यंगेस्ट एस्पिरेंट हैं, अगर मैं पंजाब की तरफ से बात करूं तो वो कौन से हैं। ये पंजाबी लैंग्वेज के लिए है भाई, मैं मेंशन कर देता हूँ, मेंशन करना भूल गया मैं, ये पंजाबी लैंग्वेज इसके अंदर है। नेक्स्ट है, ये भी क्वेश्चन साइंस से है कि जब रेलगाड़ी चलती है तो अंदर बैठा यात्री एकदम से पीछे को हो जाता है तो उसका आंसर क्या होएगा। नेक्स्ट है, अभी ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि एक प्रेरक दौर सम्मान शुरू किया गया है तो किस मिनिस्ट्री के द्वारा शुरू किया गया है ये। नेक्स्ट है, भारत रत्न मिलने वाले फर्स्ट म्यूजिशियन कौन थे भाई, ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है। उसके बाद है ट्रीटी ऑफ लाहौर जो थी किसके बीच में साइन हुई थी। चार ऑप्शन आपके पास आएंगे। ट्रीटी ऑफ लाहौर ये तो हो ही चुका है। अब नेक्स्ट देखते हैं 14। अभी जो लॉकडाउन से पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम हुई थी तो उसके अंदर हमारी पंजाब यूनिवर्सिटी जो चंडीगढ़ के अंदर है उसने टोटल कितने मेडल जीते थे, ये भी पंजाब करंट अफेयर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है जो एमएसपी है, अभी आजकल तो काफ़ी बड़ा मुद्दा चला हुआ है एमएसपी के ऊपर, तो एमएसपी जो है ये, ये कौन रेकमेंड करता है, क्या प्लानिंग कमीशन करती है या commission for agriculture cost and price करता है, नाबार्ड करता है या फिर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर करता है। ये क्वेश्चन तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है आरबीआई गवर्नर के बारे में पूछा हुआ है, इन चारों में से कौन सा इनकरेक्ट है। जब भी आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं ना भाई, देख लीजिए करेक्ट पूछा हुआ है इनकरेक्ट पूछा हुआ है। कई बार पूछा कुछ होता है, हम आंसर कुछ और दे आते हैं, फिर हम देखते हैं कि आंसर तो सही था यार, गलत कहाँ से हो गया। नेक्स्ट है, ये भाई वर्ल्ड हिस्ट्री से उठाया गया था कि penny post and fast and cheap communication का आइडिया किसने दिया था।
उसके बाद है कि first illegal wild life trade title जिसका नाम है money laundering and illegal wild life trade, ये किसने पहली रिपोर्ट दी है, कौन सी एजेंसी ने दी है, ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है आपका। उसके बाद है मोयरा बनाना, हरमल चिलीज एंड खाजे, इनको जीआई ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग दिया गया है, तो किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, ये भी आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है विच स्टेट स्टैंड, यानी कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में कि कौन सा स्टेट जो है इसमें अंदर नंबर वन आया है। अब देखने वाली बात यह है भाई, इसके अंदर मैंने ट्राई किया था, इसमें ज्योग्राफी इंक्लूड नहीं कर पाया मैं, उसके अलावा मैंने polity, science, economics, current affairs, ecology यानी कि इकोसिस्टम में से, उसके बाद मैं बात करूँ हिस्ट्री में से, उसके बाद अगर मैं बात करूँ पंजाबी लिटरेचर के अंदर से, तो मैंने काफ़ी ज़्यादा टॉपिक जो है कम समय में ट्राई किया है कि काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मैं इसके अंदर पूछ पाऊँ। तो ये टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन है भाई, आप लोगों को इसके आंसर आप चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर भी दे सकते हैं भाई, ताकि जिन बच्चों को नहीं पता है उन बच्चों को इन क्वेश्चंस के बारे में पता लग जाए या फिर उनके आंसर के बारे में पता लगे उनको। और जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि जो Answer key है वो मैं शेयर करने वाला हूँ टेलीग्राम के ऊपर, और टेलीग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो वहाँ पे जाकर आप लोग आज या कल में मैं इसकी पीडीएफ जो है इसके Answer key है वहाँ पर डाल दूँगा। अब आपको लोगों को करना क्या है भाई, आप लोगों को खुद तो टेस्ट देना ही देना है, मैं इसको लाइक करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, शेयर करने के लिए बोल रहा हूँ। ये तो आप कर ही सकते हैं कि जो भी आपका फ्रेंड सर्कल है, जो भी तैयारी कर रहे हैं पीपीएससी के लिए, आप ये वीडियो उन लोगों तक पहुंचाइए ताकि वो लोग भी इसका Mock Test दे पाएँ और एक तरह से अपना खुद को एनालिसिस कर पाएँ कि वो कहाँ पर स्टैंड करते हैं, अभी उनको कितनी तैयारी की ज़रूरत है। क्या वो अगर वो इस क्वेश्चन के भाई बीस में से बीस दे रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इतना टफ लेवल का पेपर भी नहीं है, ये सिंपल सा Mock Test है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा, लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, और आपस में भी आप लोग डिस्कशन कर सकते हैं। इन केस अगर आप मेरी इन्वॉल्वमेंट चाहते हैं तो मैं भी डिस्कशन के अंदर आप लोगों की हेल्प करूँगा। तो चलिए जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। You guys keep on studying.